क्षत्रियों के द्वारा सूरता के द्वारा कमाया गया धन उसको बड़ा शुद्ध माना गया। वैश्यों के द्वारा व्यापार और कृषि के द्वारा कमाया गया पैसा उसको बहुत शुद्ध माना गया। कभी आपके मन में, कारोबारी लोगों सुनो, कभी आपके मन में ऐसी बात ना आवे, अरे हमने तो धंधा करके पैसा कमाया है, बिजनेस व्यापार करके पैसा कमाया है, पता नहीं भगवान इसको स्वीकार करेगा कि नहीं करेगा। इसमें वर्णन है कि वैश्य वाणिज्य के द्वारा और कृषि के द्वारा जो धन प्राप्त करता है वह धन उसका पवित्र शुद्ध है, शुद्ध है। ब्याज लेने का अधिकार वैश्य के अलावा और किसी को नहीं है। टैक्स लेने का अधिकार राजा के अलावा और किसी को नहीं है। ये तो हमारे ग्रंथ साक्षी है इस बात के लिए। ब्याज भी एक लिमिट में, एक सीमा में। ब्याज वैश्य का वाणिज्य बताया गया, ब्याज उसका व्यापार बताया गया। साधु तो जड़ सहित खत्म हो जाएगा यदि वो ब्याज लेगा तो। वैसे तो भगवान की कृपा से मेरे पास कुछ नहीं है, लेकिन मैं हाथ उठा करके कह सकता हूं, मैंने अपने जीवन की आज की आयु तक कभी किसी से 1 रुपया ब्याज का नहीं लिया। जरूरतमंद लोग ले गए होंगे पैसा, उन्होंने वापस दे दिया होगा, हो सकता है। लेकिन जो अच्छे लोग हैं, जो बढ़िया लोग हैं, वो हमसे कभी कर्जा ना मांगे, क्योंकि हमारा पैसा अच्छा नहीं है, हमारे पास जो भी है वो बढ़िया नहीं है। लोगों ने कैसे कैसे अपने में से बचा करके ये दान का पैसा है, ये ठीक नहीं है। पुजारी का पैसा, मंदिर का गोलक का पैसा, ऐसी स्त्री जिसकी मांग का सिंदूर उड़ गया है उस नारी का पैसा, ये पैसा यदि कहीं ये हड़प लिया गया, मार लिया गया, तो ये छाती फाड़ देगा, ये फेफड़े फाड़ करके बाहर निकलेगा। तो यहाँ ये बात मैंने इसलिए बोल दी है, 8 दिन में 2-4 फोन तो ऐसे आ ही जाते हैं और 5 लाख से नीचे मांगते नहीं। भैया मेरे पास तो 5,000 भी नहीं है, मैं भगवान की गद्दी पर बैठा। मैं ये कहूँ कि मेरी तरफ से 5,000 रुपया मेरे पास, अब मैं कुछ करता तो हूँ नहीं तो आएगा कहाँ से। मैंने तो सोचा था कि पत्तल बनाने वाली एक मशीन लगा लूँ। सही बोल रहा हूँ मैं, झूठ से परहेज रखता हूँ। अहमदाबाद से मशीन भी मंगा ली, वो चली नहीं, भूसा गोदाम में पड़ी है गौशाला के। सोचा था कि महीने में 1500 रुपए का जो भी कोई खर्चा होगा तो हम और मुकुंद दोनों मिल करके और कुछ पत्तल बना लिया करेंगे, बाजार में बेच दिया करेंगे। सत्य जो मैंने सोचा वही बता रहा हूं आपको।
मुझे बड़ा परहेज है आपके पैसे से। जितना आपको देने में जल्दी होती है उतना ही जल्दी मुझे आपको रसीद दिलवाने में जल्दी होती है। मैं बहुत हृदय से इस बात को बोल रहा हूं। कभी भी कोई मुझसे ये ना कहे कि महाराज हमें लाख 5 लाख रुपया दे दे, क्योंकि यहाँ तो जो है वो गौ माता का है। लोगों ने कैसे कैसे अपने खर्चों में से कटौती करके वो दिया है। वो पैसा धर्म के लिए बढ़िया है, वो और किसी के लिए वो कभी शुभ हो ही नहीं सकता, बढ़िया हो ही नहीं सकता। एक बार जयकारा भगवान के नाम का लगाइए, बोले बांके बिहारी लाल की, कोटेश्वर नाथ भगवान की।